दोस्तो सब्सक्राइब करें चमतकारी समधान को, प्रेस करें इस बेल को, ताकि आप देख सके वीडियो सबसे पहले स्वागत है आप सभी का दोस्तो, मैं हूँ आपकी दोस राशी, दोस्तो होली और दिवाली बहुत बड़े पर्व माने जाते हैं जिने किसी न किसी रूप में पूरे भारत वर्ष में मनाया जाता है इन दिनों जहां कई शुप काम होते हैं, वही कुछ अशुप काम भी किये जाते हैं और इन अशुप कारियों के लिए चोराहा रास्ता आधी का प्योग किया जाता है दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगी ऐसे तीन काम जो आपको होली के दिनों में नहीं करने चाहिए पहला इन दिनों किसी भी तरह का उतारा चाहे वशी करण हो या काला जादू या किसी भी तरह की कोई टोना टोट का या उपरी बादा हो किया जाता है इसके साथ इनी दिनों में इसका उतारा भी किया जाता है क्योंकि ये दिन बहुती प्रभावशाली होते हैं इन दिनों में लोग अपने कस्टों का निवारन करते हैं और उतार कर उन्हें सडकों पर चोराहों पर फैंक देते हैं और जो भी वेक्ति इन चीजों को क्रॉस करते हैं उन पर इनका असर हो जाता है। इसलिए होली के दिनों के समय चोराहे को क्रॉस करते समय थोड़ा सा ध्यान दें। दूसरा, यदि इन दिनों कोई आपके घर मिठाई या कुछ मीठा लेकर आता है जो विशेश रूप से सफेद हो उसका सेवन ना करे। तीसरा, रास्ते पर यदि कहीं आपको नीमू, सफेद मिठाई, चावल, लाल सिंदूर या काला कपड़ा दिखाई दे तो अपना रास्ता तुरंट बदलने। तो दोस्तों ये थे वो तीन काम जो आपको होली के दिनों में नहीं करने चाहिए। अपनी समस्य और परेशानी को आज ही दूर करें चमतकरी समधान के टोटके रूपायों से और चमतकरी समधान की बाकी वीडियो के लिए हमारे चैनल चमतकरी समधान को आज ही सब्सक्राइब करें और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक, कमेंट और करना ना भूले